नमस्कार शुक्दे क्रिकेट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। नदीम ने 48 विकेट चटका है और बहतरी एकॉनमी रेट के साथ किंदवाजी की है। एक सो चालिस टी ट्वेंटी मुकाबलों में उनके नाम 114 विकेट दर्ज हैं और उन्होंने 6.8 की एकॉनमी से रन खर्ज किये हैं। शावास नदीम एक अनुभवी खिलाडी है और इसी वज़ा से उन्हें लखनव की अंती में क्याड़ा में मौका मिलता देखा जा सकता है। दूसरा रवी बिशनोई युवा के इंदवास रवी बिशनोई को लखनव सुपरजाइंट्स ने शुरुआत में ही अपने साथ जोड़ लिया था लखनव के टीम ने उन पर बहुत विश्वास जताया है और वह इस विश्वास पर खड़ा उतानी के पूरी कोशिश करें बिशनोई ने हाल ही में भारतिय टीम के लिए डेबियू लिया था और चार मुकाबलों में चार विकेट चटकाया थे अब तक IPL में 23 मुकाबले खेल चुके रवी बिशनोई ने 24 विकेट चटकाया है इस बीच उनका इकानमी रेट भी शानदार रहा है रवी अपनी विकेट चटका चुके चमीरा ने 7.97 के एकानमी से गिनवाजी की है उमीद लगाई चारी के दुश्मनता चमीरा को अंतिमी 11 में मौका मिल जाएगा और उन्हें मौके को भुनाना होगा चौथा आवेश खान आईपिल निलामी में यह खिलाडी 10 करोड में भी का है पिछल लखणों के लिए श्यांदार प्रदूशन करने की तरफ देख रहे होंगे पाच्वा अंकीत राजपूत उत्तर परदेश की टीम लखनाव सुपर जाइंट्स ने उत्तर परदेश को इखिलाड़ी अंकीत राजपूत को अपने साथ जोड़ा है अंकीत राजपूत ने 29 म मकाबलों में 115 विकेट भी अंकीत राजपूत चटका चुके हैं और इस सीजन वह अपने अनुभव को लखनाव टीम के साथ साचा करते हुए नज़र आएंगे इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है कि लखनाव सुपर जाइंट्स की केंदवाजी में कितना दम है अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताएं आज के लिए बस इतना है किर्केट की तमाम खबर और रिकॉर्ड के साथ बने रहने के लिए देखते रहें चपदे किर्केट अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट शेयर और अन्यवाब